पिछले दो तीन वीडियोस में मैं पोर्टफोलियो साझा नहीं कर पाया हूं। क्यों नहीं कर पाया हूं? एक तो कुछ जरूरी अपडेट आए थे, जैसे कि टाटा स्मॉल कैप फंड के बारे में मैंने कल वीडियो साझा किया था, तो वो भी आपके लिए जरूरी था। इसीलिए हर दिन केवल और केवल पोर्टफोलियो रिव्यू साझा करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। मैं अपने बिजी शेड्यूल से टाइम निकालकर एक वीडियो डेली का साझा करने की कोशिश करता हूं, रोज आपको वीडियो मिलती है। तो यहाँ पर बहुत से लोगों का कमेंट आता है कि मेरा वीडियो रिव्यू आपने साझा नहीं किया, मेरा नहीं किया है। और कुछ महारथी तो ऐसे हैं कि वो केवल यही रिक्वेस्ट डालते हैं कि रिव्यू कर दीजिए पोर्टफोलियो। अब मैं उनसे बोलता हूं कि दोबारा अपना पोर्टफोलियो तो साझा कीजिए। यदि भाई आपने 10-15 दिन पहले शेयर किया था तो दोबारा यदि मैं पूछ रहा हूं तो आपको अपना पोर्टफोलियो दोबारा शेयर कर देना चाहिए। ये तो कॉमन सी अंडरस्टैंडिंग है। यदि एक किसान भी केवल भगवान से यही बोले जाएगा कि मेरी फसल अच्छी निकले अच्छी निकले, रोज जाकर महादेव पर जल भी चढ़ाएगा, लेकिन फसल बोएगा नहीं, उसकी निराई उड़ाई नहीं करेगा, पानी भी नहीं देगा, तो ऊपर से भगवान भी आकाशवाणी करके यही बोलेंगे भाई पहले फसल बो तो सही, उसकी देखभाल तो कर, क्या मैं ही बोऊं मैं ही पानी दूं उसको तब फसल तेरे घर में पहुंचाऊं। तो आपको खुद भी तो कुछ करना चाहिए। इतनी कॉमन अंडरस्टैंडिंग रखिए भाई साहब कि अपना पोर्टफोलियो यदि आपने साझा कर दिया है, क्योंकि बहुत सारे पोर्टफोलियो पेंडिंग हैं, तो मैं कहां तक रिव्यू करूंगा। और यदि आपको अर्जेंट पर रिव्यू कराना है अपना पोर्टफोलियो, तो चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। जैसे कि आज का पोर्टफोलियो प्रीति रानी जी का है, इन्होंने चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन की है, इसीलिए अर्जेंट बेसिस पर इनका पोर्टफोलियो मैं आज साझा कर रहा हूं। तो यहां पर जब आप चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन करते हैं, आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिलते हैं। आप एक तो आपका जो कमेंट है वो हाईलाइटेड होगा, आपका पोर्टफोलियो प्रायोरिटी पर रिव्यू किया जाएगा, और आपके पोर्टफोलियो के अकॉर्डिंग आपका Inflation Adjusted Return कितना होगा। अब ये क्या होता है, अब ये बहुत से लोग पूछते हैं कि चलो हमारे पोर्टफोलियो से रिटर्न मिलेंगे 10-15 साल बाद 1 करोड़, 2 करोड़, 5 करोड़, लेकिन 10 साल बाद, 15 साल बाद उस पैसे की वैल्यू एग्जिट कितनी रहेगी। यदि मुझे 10 साल बाद 1 करोड़ रुपए मेरा पोर्टफोलियो बनाकर देगा तो उस समय 1 करोड़ की वैल्यू कितनी रहेगी, तो वो भी समझेंगे कि इनके पोर्टफोलियो की वैल्यू आफ्टर जो भी इनका Investment होराइजन है, जो कॉर्पस क्रिएट होगा, उसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी रहेगी वो भी समझेंगे। तो उससे क्या फायदा होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका चैनल में। आज चलते हैं मिसेस प्रीति जी का पोर्टफोलियो देखते हैं। तो ये बोल रही हैं कि मेरी एज 34 इयर्स की है, मैंने अभी जून 2023 से म्यूचुअल फंड में Investment स्टार्ट किया है और सभी डायरेक्ट प्लान है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि आपने डायरेक्ट प्लान में Investment स्टार्ट किया है। HDFC small cap में तीन हज़ार रुपए की SIP, small cap category का ठीक फंड है, आप इसको कंटिन्यू कीजिए। कोटक स्मॉल कैप तीन हज़ार रुपए की एसआईपी, ये भी ठीक है, इसको भी कंटिन्यू कीजिए। बेसिकली है क्या, स्मॉल कैप जो म्यूचुअल फंड है उनका कॉन्सेप्ट मैं आपके लोगों के साथ कई बार साझा कर चुका हूं कि वो लगभग 250 कंपनीज के इंडेक्स में से अपने स्टॉक्स का सिलेक्शन करते हैं, तो वहां पर पोर्टफोलियो ओवरलैपिंग के चांसेस कम रहते हैं, प्लस मैनेजर के पास जो है ना ऑप्शंस बहुत ज़्यादा रहते हैं, फंड मैनेजर जो होते हैं। तो यहाँ पर आप यदि जाते हो स्मॉल कैप के साथ तो 2-3 स्मॉल कैप फंड अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो, ठीक है। टाटा स्मॉल कैप के अंदर तीन हजार रुपए की एसआईपी। अब इसमें मैंने आपको कल वीडियो में अपडेट करके बताया था कि 30 जून तक केवल आप लमसम Investment कर सकते हो, 1 जुलाई से lump sum investment Tata small cap fund में आप नहीं कर पाओगे। इसके बाद क्वांट स्मॉल कैप है एक हजार रुपए की एसआईपी, ये भी अच्छा फंड है। कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड, इसके अंदर इनकी जो एसआईपी जा रही है पच्चीस सौ रुपए की जा रही है, मिड कैप कैटेगरी का फंड है।
इसकी भी परफॉर्मेंस मिड कैप को देखते हुए अच्छी है, ठीक है, कंटिन्यू कीजिए। Motilal Oswal mid cap fund, अब मिड कैप कैटेगरी के दो हो गए, यहां पर इन दोनों फंड को आपको रखने की जरूरत नहीं थी, केवल एक फंड काफी था, क्योंकि नंबर ऑफ फंड आपके काफी ज्यादा हो जाएंगे। जैसे कि आपने स्मॉल कैप भी कई सारे फंड जो है सेलेक्ट कर रखे हैं। अब चलते हैं Parag Parikh flexi cap. Parag Parikh flexi cap इस कैटेगरी का अच्छा फंड है। अब मिड कैप और फ्लेक्सी कैप को यदि कंपैरिजन करें, ऑलमोस्ट रिटर्न सेम बैठते हैं, तो ये दो मिड कैप प्लस एक फ्लेक्सी कैप तीनों सेम कैटेगरी के लगभग यहां पर जो है आपके स्कीम्स देखने को मिल रही हैं। केनरा रोबेको ब्लू चिप, अब ये लार्ज कैप हो गया। जब आप यहां पर Investment कर रहे हो, आपका जो Investment होराइजन है वो है 10 से 15 साल, मिनिमम 10 साल हो गया, तो 10 साल के लिए भी आप यदि Investment कर रहे हो तो यहां पर आपको लार्ज कैप रखने की जरूरत नहीं। आपने रिसेंटली स्टार्ट किया है, यदि आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, नहीं तो आप इसको भी कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि जो एक लार्ज कैप होता है वो आपके पोर्टफोलियो को स्टेबिलिटी देगा, यानी कि वहां पर रिस्क उतार चढ़ाव का कम रहेगा। इसके बाद यदि बात करें Nippon India index Nifty 50 fund, हजार रुपए इसमें डाल रहे हो आप, इसको तो अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने की बिल्कुल जरूरत ही नहीं थी। इंडेक्स का कोई भी फंड आपको रखने की जरूरत नहीं है यदि आपका जो टाइम होराइजन है वो 8 साल से ज्यादा का है, इवन 7 साल से भी ज्यादा का है, 6 साल से, तब भी रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहां पर कितने रिटर्न मिलेंगे, 12 से 14% के बीच मैक्सिमम रिटर्न देगा। तो कंसीडर करके चलते हैं कि 12% लगभग रिटर्न आपको किसी भी इंडेक्स फंड से मिल जाएंगे। पोर्टफोलियो की लास्ट स्कीम है आपकी एडलवेसिस मल्टी एसेट फंड। अब ये क्या है, ये जो है अक्रॉस द क्लासेस यानी कि एसेट क्लासेस में Investment करते हैं, मैक्सिमम पैसा डेट में जाता है इनका। तो इस फंड की यदि परफॉर्मेंस की बात करूं, लगभग 10% है पिछले कई सालों की। यदि इक्विटी म्यूचुअल फंड से इसको कंपैरिजन करेंगे तो ये सिलेक्शन आपका बिल्कुल ठीक नहीं है, इसमें आपको निवेश करने की जरूरत नहीं थी। एक तो आप, मैंने आपको बताया Nippon India Nifty 50 index fund plus Edelweiss ये वाला मल्टी एसेट एलोकेशन वाला फंड जो है, तो दोनों फंड को आपको रखने की जरूरत नहीं थी। प्लस मिड कैप और फ्लेक्सी कैप का कॉम्बिनेशन बनाकर एक रख सकते थे, तो ओवरऑल यहां से कम से कम तीन फंड, तीन या चार स्कीम्स आपकी कम हो सकती थी। अभी आप 10 स्कीम में निवेश कर रहे हो और आप बीस हजार रुपए मंथली एसआईपी दे रहे हो यहां पर, तो 10 की जगह केवल और केवल मैक्सिमम 6 या 7 स्कीम आपको अपने पोर्टफोलियो में रखनी चाहिए थी। तो बीस हजार रुपए महीने की एसआईपी है और 5% स्टेप अप करने का भी आपने जो है डिसीजन लिया है, जो कि बहुत अच्छा है। आपका सवाल है कि क्या 1 करोड़ रुपया अगले 10-15 सालों में इस पोर्टफोलियो से बन पाएगा, तो वो तो कैलकुलेशन जब मैं करूंगा आपको दिखाऊंगा, 10 में कितना बनेगा, 15 में कितना बनेगा, प्लस जो 15 साल में आपका फाइनल कॉर्पस क्रिएट होगा उसकी वैल्यू Inflation एडजस्टमेंट होने के बाद कितनी रहेगी आफ्टर 15 ईयर्स, वो भी मैं आपको बताऊंगा। आगे आपने पूछा है कि please suggest if any changes required, तो जो भी चेंजेस मुझे लगे वो मैंने आपको सजेस्ट कर दिए हैं। यदि आपको उचित लगता है तो उसी प्रकार से आप जो है चेंज कर दीजिए। यदि मैं आपकी जगह होता तो ये चेंजेस जरूर अपने पोर्टफोलियो में कर लेता। तो अब आते हैं कि इस पोर्टफोलियो का एवरेज सीएजीआर कितना निकल कर आएगा, लगभग जो रिटर्न कितना निकल कर आएगा, तो वो आता है 14.5%, साढ़े चौदह परसेंट का। तो यहां पर बीस हजार रुपए की एसआईपी है, साढ़े चौदह परसेंट के रिटर्न, पांच परसेंट का स्टेप अप। तो अगले 10 साल में आपकी पॉकेट से इस बीस हजार रुपए की एसआईपी जो अमाउंट जाएगा वो जाएगा लगभग 30 लाख रुपया, और इस पर आपको 5% स्टेप अप के साथ साढ़े चौदह परसेंट के रिटर्न के हिसाब से आपको मिलेगा यहाँ पर उनतीस लाख अस्सी हजार रुपया। तो आपका कॉर्पस क्रिएट होगा अगले 10 साल में इस पोर्टफोलियो से 60 लाख रुपए का। लेकिन आपको बनाना है 1 करोड़ रुपया, तो 10 साल में तो 60 लाख रुपए बन रहे हैं, तो क्या अगले 15 साल में 1 करोड़ बन जाएंगे वो भी देख लेते हैं। सेम एस I P बीस हज़ार रुपये की 5% का स्टेप अप, साढ़े चौदह परसेंट के रिटर्न, तो 15 साल यदि आप इसको कंटिन्यू करते हो तो इक्यावन लाख अस्सी हज़ार रुपये लगभग आपकी जेब से चले जाएंगे एज एन Investment मनी। इस पर जो आपको केवल रिटर्न मिलेगा वो मिलेगा 1 करोड़ रुपए का, मोटा मोटा लगभग एक करोड़ सत्तर हजार रुपए वैसे बैठता है, तो to be exact round figure में 1 करोड़ रुपए रिटर्न मिल जाएगा। तो आपका फाइनल कॉर्पस जो क्रिएट होगा वो एक करोड़ बावन लाख या डेढ़ करोड़ रुपया मोटा मोटा आप मान सकते हो कि डेढ़ करोड़ रुपया आपको 15 साल बाद बीस हजार रुपए के एस I P, साढ़े चौदह परसेंट के रिटर्न और 5% के स्टेप अप से क्रिएट कर कर दे देगी। लेकिन आफ्टर Inflation एडजस्टमेंट कितना यहां से वैल्यू आपको मिलेगी कि 15 साल बाद इन डेढ़ करोड़ रुपए की वैल्यू कितनी होगी। यदि आज की डेट में आपको डेढ़ करोड़ रुपए मिल जाएं तो डेढ़ करोड़ रुपए ही हो गई, यानी कि उनसे कोई भी डेढ़ करोड़ रुपए की वैल्यू का सामान आप खरीद सकते हो, प्रॉपर्टी है, कुछ भी जो भी जहां भी Investment करना चाहते हो। तो 15 साल बाद इसकी वैल्यू कितनी रहेगी एग्जैक्ट वो मैं आपको बताता हूं। तो इस डेढ़ करोड़ रुपए की वैल्यू यदि 6% के Inflation के हिसाब से मैं लगाऊं तो अगले 15 साल बाद लगभग पिचासी लाख रुपए रहेगी। यदि कैलकुलेशन एग्जैक्ट में बताऊं तो आपको पिचासी लाख साठ हजार रुपए रहेगी, पिचासी लाख रुपए मान लीजिए। तो पिचासी लाख रुपए यदि आज की डेट में आपको मिल जाएं, ऐसा ही आप जो है महसूस करोगे आफ्टर 15 इयर्स इसी डेढ़ करोड़ रुपए की वैल्यू के साथ। तो पिचासी लाख रुपए काफी अच्छा खासा अमाउंट होता है। अब 6% का Inflation तो हमें एडजस्ट करना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा, और 6% के Inflation भी कम होता है। पता है आपको, कुछ चीजों में तो Inflation 10% 15% तक बढ़ गया होगा। आपके कितनी डेली यूज की चीजें हैं जो कि पिछले साल से और अभी तक 10, 15 एवं 20% तक बढ़ चुकी हैं, और पिछले 2-3 सालों में देखोगे तो कई गुना बढ़ चुकी हैं। तो यही होता है Inflation। तो ऑन एन एवरेज Inflation की यदि बात करें तो केवल 6% मैंने लगाया है। यदि इतना Inflation रहा तो अगले 15 साल बाद यही डेढ़ करोड़ रुपया जो आज की डेट में काम करता वो आपका पिचासी लाख रुपए की वैल्यू हो जाएगी। पिचासी लाख रुपए से जो आज खरीद पाते हो आप, वही पिचासी लाख रुपए से उससे यानी कि डेढ़ करोड़ से 15 साल बाद आप कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूं प्रीति रानी जी आपके सारे सवालों को जवाब शायद मैं दे पाया हूंगा और एक आइडिया आपको पूरा मिल गया हो कि हाँ ठीक है, जो आपका Investment है और जो भी मुझे लगा कि ये स्कीम शायद आपको नहीं रखनी चाहिए थी, ये चेंज करना चाहिए था, और आपका पूरा मतलब Inflation एडजस्टेड रिटर्न कितने होंगे वो भी मैंने साझा कर दिया है, जिससे कि बाकी लोगों को भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।